मुश्कार दोस्तों हमारी चैनल में आपका एक बार फिर से सागत है आज की कहानी बेहर ड्रहनी कहानी है क्रिस्मस की खौफनाक रात ये कहानी सच्ची घटना पर आधारित है एनी डार्लिन कहां हुआ आप मुझे काफी लेट हो रहा है जरा रुकिये मैं अभी आई एनी की आवाज आई विल्यम वही सोफे पर बैठ गया तभी उनके तीनों बच्चे दोड़ते हुए उनके पास आई वही उनके पीछे नैनी नर्स भी दवाई की बाटल लेकर पीछी पीछी आई विल्यम बच्चों से अरे बच्चों संभल कर घिर जाओगे लेकिन बच्चे उनकी बातों को अंसुना करके दर्वाजे से निकल कर बाहर मैदान की और भागे वही नैनी हाफते हुए विल्यम से बोली विल्यम बाबो आपके तीनों बच्चे काफी शरारती हो गए हैं कोई बात ही नहीं सुनते विल्यम मुस्कराते हुए बोला बच्चे हैं सिस्टर आप उनके पेचे अपनी सेहत का भी ध्यान रखा कीजी मैं बच्चों को समझा दूँगा कि आपको जाधा परिशान ना करे ठीक है विल्यम बाबो नैनी एप बोलकर बच्चों के पीछे चली रही तभी एनी टीफन और विल्यम का बैग लेकर नीचे आई सौरी सौरी विल्यम ये नीचे आपका समझा विल्यम बैग को कंदे में रखकर बाई बोलकर जाने लगा तभी उसकी नजर एनी की उदास चहरे पर बढ़ा वैं उसके पास जाकर बोला क्या हुआ मेरी जान ऐसे उदास के हो उसक ठीक तो है न एनी विल्यम के सीने से लगते हुए बोले आप आज कहीं मत जाओ मुझे मोट अजीव लग रहा है कल चली जाना विल्यम हसते हुए बोलता है दख पगली इतने से बात के लिए इतने सुन्दर चहरे को उदास किये बैठी हो चिंता मत करो मैं जल्द ही आ जाओं का आज तो क्रिस्मस का दिन है तियार के दे घर से बाहर जाना अब शबन माना जाता है एनी कैसे ही वही करके विल्यम को रोगना चाहते थी विल्यम मुस्कराते हो बोला जान ये बाते उनके लिए होती है जिनके पास करने के लिए कुछ काम नहीं होता आप चिंता मत करो में शाम होने से पहले ही घर आ जाना यह बोलकर विल्यम तेजी से घिर से बाहर निकल भया, वे एनी विल्यम के लिए काफी चिति थी, विल्यम बॉल उनके परिवार में उनकी पत्नी एनी हो तीन बच्चे थी, जिनकी देखवाल करने के लिए एक बेट नर्स नहीं थी, वे दक्षिन इंलाइन में बसे करती थी, जो उचे-उचे पांड़ों तथा गने जंगों में धिरा हुआ था, क्रिस्मस का दिन था, बिल्यम को आज बहुत जरूरी मीटिंग के चलते नंदन जाना था, कडागी की ठंड पड़ रही थी, लेकिन वहां के निवासी अपने प्रेय तयार की तैयारियों में बेस थी, बच्चे बेहत खुश थी, एनी सारी तैयारियों कर रही थी, उनकी मदद नैनी कर रही थी, तैयारियों करते करते शाम हो आई, जिसकी बाद नैनी भी जल्दी चुटी मांकर अपने घर चले गए, पर एनी पुरे दिन काफी दुखी थी, विल्यम का इस पुरित इस दिन भी घर में ना होना एनी को अखरने लगा था, एनी विल्यम के ख्यालों में खोई हुई थी, कि अचानक उसने विल्यम को सीलियों से उपर चुटती देखा, लेकिन विल्यम तो उस समय लंदन में थी, इसलिए एनी को बहुत आश्चर्य हुआ, बच्चे भी वही देखकर वे तीनों बापा बापा चिलाने लगी लेकिन वे टेजी से उपर वाले हौल में खुझ गए, उसका पीछा करते हुए जब एनी तथा बच्चे हौल में गए तो वहां कोई भी नहीं था, एनी और बच्चे हैरान थी, तभी उनकी नजर विल्यम के सिगार पुली जो वहां में आप जल रहा था, जिसके कुछ पन ही विल्यम की तेज चीख उरे करने खुझ जिसे सुनकर बच्चे रोने लगी, जिसके बाद एनी उनी सीने से लगा कर चुक कराने लगी, लेकिन एनी भी इन सबी हो रही गटनाओ से हैरान थी, कि आखिर ये सब हो क्या रह एनी और बच्चे जब परातना करने निचे उतरने के लिए सेलियो के पास गई तो एक कुणे में खुझ से सने हुए दो हाथों के च्छाप देगी, बच्चे उसे देखकर डर गए, वही एनी भी बेहट डर गई, क्योंकि वह च्छाप विल्यम के हाथों की थी और ताजे खून से बनी हुई थी उसे देखकर एनी और बच्चे घबना कर वापस हौल के अंदर आ जाते हैं और डर के मारे वही बैठे रहते हैं जिसके थोड़ी देर बाद उनकी नीद महीं बढ़ जाती है काली अमावस की रात अपनी चरम पर आ चुकी थी तब ही रात के दो बचे एक साया तेजे से दोड़ता हुआ एनी के घर के दर्वाजे के सामने जा खड़ा हुआ और दर्वाजा कटटानी लगा जिसके आवाज सुनकर एनी हड़ बढ़ाकर उट बैठी और डर्टे डर्टे दर्वाजे के पास पहुची वे बोलना चाहती थी लेकिन उसके मुझसे आवाज ही नहीं निकल रही थी जिसके आवाज सुनकर एनी हड़ बढ़ाकर उट बैठी और डर्टे डर्टे अब दर्वाजे के पास पहुची वे बोलना चाहती थी लेकिन उसके मूंसे आवाज ही नहीं निकल वही थी तभी ऐनी की हल किसी आवाज आई कौन जिसके बाद खटा हट बंद हो गए कुछ सेकिंड तर खोर सुनाटा चाँ गया फिर बाहर से एक आवाज आई मैडम दर्वाजा खोली है मैं हूँ है हैम विल्यम के कारिले का कमचारी था एनी उन्हें जानती थी उसने दर्माजा खोला तो देखा हैम काफी आफ रहा था जिसके बाद वह गहरी सांस लेकर छोड़े दिया और बोला एक बहुत दुख समचार है सर विल्यम अगमाई सांग नहीं उनकी करियर शाम पांच बजे किसी ने हत्या कर दी मुरुत्यों से और हुए सिगार पी रहे थी वही हत्या वाले कमचारी में फूर से सनी उनके हाथों के चाप भी पाई गए थी हैरानी की बात यह है कि मैं उस कमचारी में बिल्कुल अकेली थी एहनी यह सुनकर मूर्थी की तरह रही जब गई उसका दिमाग शूने की और जा रहा याद आ रहा था तो बस सीड़ियों से चड़ता हुआ विल्यों हाल में एक जल रहा सिगार और सीड़ियों के पास खूं से बना दोनों हथों की चाप जो तीरे-दीरे आए गयरा था इंग्लेंड में आज भी विल्यों की इस अजीब मौत के इस रहसे को कोई सुझा नहीं पाया रहा हुए वही उसके वही उनके परिवार के लो बताए विडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें और हर रात दर्स बजे ऐसे ही ड्रामनी कहानी सुनने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद